नमस्कार, SGKG Studies and S G K G two point two two channel पर आपका पुनः हार्दिक अभिनंदन है। और इस सेशन में हम प्रोसेस्ड फूड के नुकसान के बारे में चर्चा करेंगे। ये जो सामने आपको फोटो दिख रहे हैं ये सब प्रोसेस्ड फूड है। नॉर्मली क्या होता है, गाय से या भैंस से दूध निकाले जाते हैं और उस दूध को प्रोसेस करके चीज़ बनाइए, पनीर बनाइए, बटर बनाइए, ये तरह तरह के प्रोसेस्ड फूड कहे जाते हैं। घर में बनाए जाते हैं वो प्रोसेस्ड में नहीं आते। ये जो जितने भी पैक्ड फूड हैं ये सब प्रोसेस्ड फूड में आते हैं। इनको फैक्ट्रीज में, कंपनीज में, मिल्स में कई प्रोसेस से गुजरना पड़ता है और कई प्रोसेस से गुजरने के बाद से तब इनको प्रिजर्वेटिव ऐड करके मार्केट में छोड़ दिया जाता है। तो ये जितने भी प्रोसेस्ड फूड हैं, जिसमें आइसक्रीम भी आता है, सो ये प्रोसेस्ड फूड के फ़ायदे कम है, नुकसान ज़्यादा है। इन्हीं के बारे में अभी हम चर्चा करने जा रहे हैं, आइए देखते हैं। सो जो प्रोसेस्ड फूड को अनहेल्दी फूड भी कहते हैं, प्रोसेस्ड फूड को अपने आप में अनहेल्दी फूड कहते हैं। इनके सेवन से जितना हो सके दूर रहना चाहिए। इनका सेवन शरीर में कई निगेटिव इफेक्ट डालता है। आज की लाइफ स्टाइल में अधिकतर लोग प्रोसेस्ड फूड खाना पसंद करते हैं, वो चाहे नाश्ते के रूप में हो, होल ग्रेन में हो, लंच पैक फूड हो या डिनर पैक्ड या प्रोसेस्ड फूड हो, मतलब पैक डिनर चाहिए, पैक लंच चाहिए, ऐसे लोगों की आजकल पसंद हो गई है। यानी हम कह सकते हैं कि आपकी डाइट में कई मील्स रिफाइंड या प्रोसेस्ड फूड की होती है, है ना। अगर खाने को देर तक आ, उसको आ, बनाए रखना है, खराब होने से उसको बचाए रखना है, तो उसमें कई बार रिफाइंड के कितने प्रोसेस उसमें जाते हैं और कितनी बार उसको प्रोसेस करनी पड़ती है। इनका सेवन सेहत पर कई प्रकार से बुरा असर डालता है। ताज़ा मांस या डेयरी प्रोडक्ट, डेयरी प्रोडक्ट हम जब बात करते हैं दूध दही वगैरह की बात होती है, जैसे खराब होने वाली चीज़ों की सुरक्षा के लिए प्रोसेसिंग तो ठीक है, कहने का मतलब कि ये इनका नेचर होता है कि ये एक दिन दो दिन में ख़राब हो जाते हैं, तो एक दिन दो दिन में ख़राब हो जाएंगे और फिर से इनका प्रोडक्शन होना मुश्किल है, इसलिए इनको दो चार दिन के लिए प्रिजर्व करने के लिए प्रोसेस होना तर्कसंगत लगता है। लेकिन जो चीज़ें खराब नहीं होती उनकी प्रोसेसिंग सेहत पर निगेटिव इफेक्ट डालती है। रिसर्च द्वारा किए गए अध्ययन में पाया गया है कि अमेरिका में बिक्री होने वाले 60% से अधिक खाद्य पदार्थों को अत्यधिक प्रोसेस्ड किया जाता है।
इसका कारण ही इस इस कारण ही लोगों को ज़्यादा हेल्थ इश्यू से गुजरना पड़ता है। जहाँ पर जितना प्रोसेस्ड फूड यूज किया जाता है, वहाँ पर उतने हॉस्पिटल की ज़रूरत पड़ती है, वहाँ पर उतने डॉक्टर की ज़रूरत पड़ती है, वहाँ पर उतने अनहेल्दी लोग होते हैं। तो आइए देखते हैं प्रोसेस्ड फूड होता क्या है। प्रोसेस्ड फूड ऐसे फूड होते हैं जिन्हें प्रिजर्व करने के लिए मैकेनिकल और केमिकल प्रोसेसिंग की जाती है। ठीक है साहब। सो प्रोसेस्ड फूड वो होते हैं जिनकी जिनके संरक्षण के लिए, जिनकी सुरक्षा के लिए, जो जो लंबे समय तक खराब ना हो सके खान खान भोजन, उनको क्या करते हैं, कुछ मैकेनिकल प्रोसेस होता है और कुछ केमिकल प्रोसेस होता है। मतलब केमिकल डाल करके और उनको लंबे समय तक खराब ना हो ऐसा बनाया जाता है, उनको प्रोसेस्ड फूड कहते हैं। सरल भाषा में आप ऐसे समझ सकते हैं कि प्रोसेस्ड फूड आमतौर पर बॉक्स या बैग में आते हैं, पैक करके आते हैं। हालांकि उनमें से कुछ हेल्दी भी होते हैं, जैसे साबुत अनाज अगर पैक होकर के आ रहा है, ग्रीक योगर्ट होकर के आ रहा है, पीनर पीनट बटर होता है, पीनट बटर होता है वो भी डिब्बे में आता है, टोफू भी डिब्बे में आता है, फ्रोजन सब्जियां भी आ रही हैं, अनसाल्टेड कैंड बीन्स भी आ रहे हैं। ये सब हेल्दी होते हैं, बाकी सब हेल्थ की गारंटी नहीं है, बाकी सब नुकसानदेह होते हैं। तो दिए गए प्रोसेस्ड फूड अनहेल्दी होते हैं जिनके सेवन से बचना चाहिए। क्या क्या अनप्रोसेस्ड का क्या क्या प्रोसेस्ड फूड है जो अनहेल्दी होते हैं? रेडीमेड मील्स, रेडीमेड मील्स है, आपने ऑनलाइन ऑर्डर किया, उधर से आदमी है 10 मिनट 20 मिनट में आपके घर लेकर के पैक लेकर के चला आया। डिब्बा बंद वस्तुएं ये प्रोसेस्ड फूड में आती है। Cookies, soda, chips, candy and and pack item, sauce. बहुत लोगों को सॉस का टेस्ट लगा हुआ है, सावधान। सॉस जो है प्रोसेस्ड फूड है और उसमें अत्यधिक मात्रा में केमिकल मिलाए जाते हैं, बेंजोएट, सोडियम बेंजोएट मिलाए जाते हैं। लंच मीट, पनीर स्लाइस या स्प्रेड। सो पनीर का क्या हिसाब किताब है, जितना पनीर, जितना मिल्क, जितना दही मार्केट में अवेलेबल है, शायद उतना प्रोडक्शन इस वर्ल्ड में नहीं होता होगा। ध्यान करें, जब गांव में एक हज़ार घर में एक हज़ार गायें रखी जाती थी, भैंसें रखी जाती थी, सब लोग अपने अपने घर के जो दूध दही होते थे उनको यूज किया करते थे। आज के डेट में एक हज़ार, अगर गांव में एक हज़ार घर हो तो एक हज़ार घर में दस घर में भी गाय और भैंस नहीं रखी जाती है, और बाकी जो नौ सौ नब्बे घर वाले घर वाले हैं वो पहले से डबल ट्रिपल इसका कंजम्पशन कर रहे हैं। पनीर ले रहे हैं, दही ले रहे हैं, दूध ले रहे हैं, उसका कंजम्पशन डबल ट्रिपल बढ़ गया है। मतलब मिल्क प्रोडक्ट का कंजम्पशन जो है डबल ट्रिपल हो गया है और मिल्क प्रोडक्शन जो है एक हज़ार घर में जो एक हज़ार गायें हुआ हुआ करती थी, आज एक हज़ार घरों में दस घरों में भी गायें नहीं मिल रही हैं। तो गाय गाय और भैंस तो दिखती नहीं है। तो जब गाय भैंस और दिखती नहीं है तो ये दूध आता कहाँ से है, ये दही बनते कैसे हैं, और ये पनीर जो हर होटल में मिलता है, हर फंक्शन में मिलता है, इतना प्रोडक्शन आता कहाँ से है? सोचना है, और ये सोचना हम सबका कार्य है, मेरा भी कार्य है और आपका भी कार्य है। कई जगहों पर तो ऐसा भी देखने में आया है कि साठ रुपया लीटर दूध है और पचास रुपये केजी दही है। आता कहाँ से है साहब? हाँ, अगर साठ रुपया दही है, दूध है, तो मुझे लगता है कम से कम नब्बे रुपया केजी दही होनी चाहिए, लेकिन आपको साठ ही रुपया में दही मिलेगा, पचास रुपया में दही मिलेगा। कुछ तो ऐसा चीज़ है। तो इसलिए अच्छा यही होगा कि अगर सामने कहीं गाय का दूध मिल रहा है तो उस गाय को दूध को लीजिए और उससे आप दही जमाइए, देखिए कितना हो पाता है। सो ये जो high level of production of paneer है, मिल्क है, कर्ड है, ये बहुत कुछ इशारा कर रहा है। इससे होशियार रहने की ज़रूरत नहीं है, ज़रूरत है। इतना प्रोडक्शन कहीं दिखता नहीं है, आपको दिखता है तो अच्छी बात है। सो प्रोसेस्ड फूड खाने का सेवन से, खा, प्रोसेस्ड फूड के सेवन सेहत के लिए कई तरीके से नुकसानदेह होते हैं, इसलिए इनके सेवन से बचना चाहिए। क्या-क्या इनके नुकसान होते हैं प्रोसेस्ड फूड के? उम्र ज़्यादा लगती है। आजकल तो लोग बोलते हैं कि उम्र पचपन का और दिल बचपन का, कहने में तो अच्छा लगता है, लेकिन प्रोसेस्ड फूड अगर खाते रहे तो उम्र पचपन का होगा और दिखेंगे पचासी के जैसा। प्रोसेस्ड फूड के सेवन से आपकी उम्र ज़्यादा लगने लगती है, साथ ही इनके सेवन से आपकी उम्र भी कम हो सकती है। कम हो सकती है मतलब लाइफ स्पैन कम हो जाएगा। हाल ही में हुई एक स्टडी के मुताबिक प्रोसेस्ड फूड और बढ़ती उम्र के बीच सीधा संबंध पाया गया है। अल्ट्रा प्रोसेस्ड फूड, अभी तो हमने प्रोसेस्ड फूड के बारे में सुना, कुछ अल्ट्रा प्रोसेस्ड फूड भी होते हैं।
अल्ट्रा प्रोसेस्ड फूड, चीनी, तेल, स्टार्च और फैट, इनमें इन जो अल्ट्रा प्रोसेस्ड फूड है इनमें चीनी, तेल, स्टार्च और फैट हाई लेवल के होते हैं। लंबे समय तक इनका सेवन करने से आपकी उम्र अधिक दिखने लगती है, बूढ़े से लगने लगते हैं, 40 की उम्र में ही 60 जैसे दिखने लगते हैं। तो आप ये सोचिए कि ये प्रोसेस्ड फूड है, ये आपके लिए लाभदायक है या नुकसानदेह है। रिसर्चर्स ने पाया कि रोजाना प्रोसेस्ड फूड की तीन या अधिक सर्विंग लेने से छोटे टेलोमेरस गुण सूत्र संरचना के साथ जुड़ा हुआ है, जो आपकी बायोलॉजिकल उम्र को दर्शाता है। तो क्या होता है, ये साइंटिफिक टर्मिनोलॉजी है। बायोलॉजिकल उम्र जो होती है, जो हमें हमारे उम्र हम, हम जितना अगर हम 40 के हैं तो 40 का होना चाहिए। अगर 40 के हैं और 50 के जैसे दिखते हैं तो कहीं ना कहीं बायोलॉजिकल इम्बैलेंस तो हुआ है, और वो इम्बैलेंस कहाँ से हुआ ये जानना चाहिए। सो प्रोसेस्ड फूड खाने से आदमी कम उम्र में ही बूढ़ा दिखने लगता है। पहला साइड इफेक्ट ये है। इसके विपरीत होल फूड, फलों एवं सब्जियों से भरपूर डाइट लंबे समय तक टेलोरम, टेलोमेर और बीमारियों के जोखिम को कम कर सकते हैं। अगर लंबे समय तक जवां दिखना है, कम उम्र का दिखना है, 60 के उम्र में भी 40 जैसा दिखना है, तो होल फूड, फल, सब्जियों का भरपूर मात्रा में सेवन किया करें। 2020 में पब्लिश हुई एक स्टडी के मुताबिक हाई प्रोसेस्ड फूड में चीनी, नमक, फैट और स्टार्च से भरे होते हैं। इनके सेवन से आप समय से पहले ही बूढ़े लगने लगते हैं। एक ये भी स्टडी है, एक ये भी स्टडी है। इसके बाद से मोटापा, ये देखिए महाराज को, इस महाराज को टेबल की ज़रूरत ही नहीं है, पेट के ऊपर ही आराम से ये कप और प्लेट रख लिए हैं और यहीं से आराम से पी सकते हैं। इनको प्लेट की, इनको टेबल की ज़रूरत नहीं है। अगर आप भी ऐसा बनना चाहते हैं तो प्रोसेस्ड फूड का आनंद उठाया कीजिए, और नहीं तो प्रोसेस्ड फूड में मौजूद आर्टिफिशियल चीनी से मोटापे की समस्या बढ़ सकती है। कई बार इनका सेवन पुरानी बीमारी को भी न्योता दे सकता है। मतलब पुरानी बीमारी, दबी हुई बीमारी जो आगे चलकर निकल सकती थी बीमारी, वो एक्टिवेट कर देते हैं अभी के अभी। अधिकतर प्रोसेस्ड फूड में चीनी अधिक, अक्सर चीनी का यूज किया जाता है, लेकिन अगर उनके लेबल पर इस बारे में नहीं लिखा हुआ है तो उसमें शुगर के अन्य रूप जैसे corn syrup, fructose, glucose, sucrose, malt, maltose, शहद, गुड़ आदि होते हैं। सो ये सब चीनी के विभिन्न रूप हो सकते हैं। इससे सिर्फ कैलोरी मिलती है, जिनमें बिल्कुल न्यूट्रिएंट नहीं होते, इसलिए इनके सेवन से बचना चाहिए। रोजाना कैलोरी से 10% से अधिक एडेड शुगर नुकसान पहुंचाती है। अगर 10% से भी ज़्यादा एडेड शुगर लेते हैं, जितने भी प्रोसेस्ड फूड है उसमें आप पढ़िएगा, छोटे-छोटे प्रिंट में लिखा है एडेड शुगर। एडेड शुगर क्या होता है? अगर उसको 100 ग्राम शुगर की ज़रूरत है तो उसमें अगर 110 ग्राम डाल दिया तो एडेड शुगर कहलाता है। अगर 100 ग्राम की ज़रूरत है, 100 ही है तो एडेड शुगर में नहीं आएगा। एडेड शुगर का मतलब एक्स्ट्रा शुगर होता है। ये देखिए मेटाबॉलिक सिंड्रोम। मेटाबॉलिक सिंड्रोम का मतलब आमाशय से, अग्नाशय से, पकाशय से, large intestine, small intestine, liver, kidney, इन सबसे जुड़ा हुआ है। सो प्रोसेस्ड फूड का सेवन मेटाबॉलिक सिंड्रोम से भी जुड़ा हुआ है। यह कई रिस्क फैक्टर्स जनरेट करता है। इससे हृदय रोग, हार्ट डिजीज बढ़ते हैं, टाइप टू डिजीज बढ़ते हैं। सो प्रोसेस्ड फूड अगर लंबे समय तक आप खाते रहे तो हार्ट डिजीज और टाइप टू शुगर होगा, डायबिटिक हो गया, टाइप टू डायबिटीज का खतरा बढ़ जाता है। आजकल तो वैसे ही रोग पीछे पड़े हुए हैं और ऐसे में अगर प्रोसेस्ड फूड खाएंगे तो हार्ट डिसीज और डायबिटिक के चांसेस, प्रोबेबिलिटी बढ़ जाती है। इसलिए इसे सावधान रहने की ज़रूरत है। इसमें सिर्फ कैलोरी मिलती है और इसमें कुछ नहीं होता, होता तो होता नहीं है। इसके बाद से मेटाबॉलिक सिंड्रोम का उपचार तब किया जाता है जब निम्न पांच फैक्टर्स में से कोई तीन या उससे ज़्यादा मौजूद हो। क्या-क्या होते हैं? पेट बढ़ने के साथ कमर की परिधि भी बढ़ने लगती है। आपने देखा होगा गोल गोल बॉडी बढ़ने लगता है। कुछ लोगों का तो सिर्फ तोंद निकल जाता है, कुछ लोगों का पेट बढ़ने के साथ साथ कमर की परिधि भी बढ़ने लगती है। हाई ट्राइग्लिसराइड और कम ट्राइग्लिसराइड की दवा की ज़रूरत पड़ती है। हेल्दी कोलेस्ट्रॉल एचडीएल का लेवल कम होने के कारण दवा की ज़रूरत पड़ती है। हाई ब्लड प्रेशर की दवा की ज़रूरत पड़ती है। हाई फास्टिंग ब्लड ग्लूकोज के कारण दवा की ज़रूरत पड़ती है। प्रोसेस्ड फूड में पाई जाने वाली शुगर मेटाबॉलिक सिंड्रोम का मुख्य कारण है। शर्करा कार्बोहाइड्रेट का एक रूप है जिसमें शरीर को ऊर्जा की आवश्यकता होती है। हालांकि इन कार्बोहाइड्रेट के अधिक सेवन से शर्करा शरीर में फैट के रूप में स्टोर, स्टोर हो जाता है। सो होता क्या है, हमें कुछ शुगर की जरूरत पड़ती है, हमें कुछ चीनी की जरूरत पड़ती है, क्योंकि वो कार्बोहाइड्रेट में होती है और वो शरीर को एनर्जी देती है, कुछ की ज़रूरत पड़ती है, ज़्यादा की ज़रूरत नहीं। अगर इतना ले लेंगे तो वो जो एनर्जी है वो थोड़ा सा यूज होगा और बाकी क्या होगा, स्टोर होने लगेगा, जमा होने लगेगा शरीर के भीतर। और जब जमा होने लगेगा तो क्या होगा, व्यक्ति धीरे धीरे मोटा होता जाएगा, फूलता जाएगा और मोटा होता जाएगा। फोर्थ क्या है, inflammatory bowel disease. So inflammatory को हिंदी में सूजन कहते हैं। सो प्रोसेस्ड फूड आंत्र रोग, इन्फ्लामेटरी बाउल डिसीज के विकास में अहम भूमिका निभाते हैं। इसे क्रोहन रोग या अल्सरेटिव कोलाइटिस, मतलब क्या होते हैं, पेट में अल्सर होने लगते हैं, फूड पाइप में अल्सर होने लगते हैं, फोड़े होने लगते हैं, घाव होने लगते हैं, उसमें इंजुरी हो जाती है, मुंह में भी माउथ अल्सर होने लगते हैं, गैस बढ़ने लगता है। कई रोगों का ये को ये साथ अकेले ही निमंत्रण देने के लिए काफ़ी है। प्रोसेस्ड फूड में मौजूद रासायनिक योजक पायसीकारी का उपयोग सेल्फ लाइफ बढ़ाने और खाद्य पदार्थों की बनावट को सही रखने के किया जाता है। सो ये प्रोसेस्ड फूड है, ये लगभग हर प्रोसेस्ड फूड में होता है। क्या है, रासायनिक योजक पायसीकारी, ये इसकी लाइफ बढ़ाने के लिए किया जाता है। ये हर फूड में मौजूद होता है, जैसे ब्रेड में, पीनट बटर में, केक मिक्स में, सलाद ड्रेसिंग, सॉस, दही, pudding, processed cheese, ice cream, dessert, इन सब में इसको डाला जाता है। और इससे क्या होता है, इन्फ्लामेटरी बाउल डिजीज के बढ़ने की संभावना बढ़ जाती है। इसके बाद से कोले को कोलोरेक्टल कैंसर, कैंसर के कई टाइप हो सकते हैं, वैरायटी हो सकते हैं, ये डॉक्टर बहुत बेहद जानते हैं। यहाँ पर कोलोरेक्टल कैंसर की बात है। प्रोसेस फूड खाने से पेट का कैंसर का खतरा बढ़ जाता है। ये जो कुछ भी हम खा रहे हैं वो पेट में ही तो आ रहा है, तो समस्या पेट से ही शुरू होगी ना, वो समस्या पूरे शरीर में जाएगी, लेकिन पहले शुरू होगी पेट से। तो ये जो प्रोसेस्ड फूड है, इनके खाने से कैंसर का खतरा बढ़ जाता है। यदि आप पैक्ड या प्रोसेस्ड फूड खाते हैं तो इसका मतलब कि केमिकल का अधिक प्रयोग कर रहे हैं। केमिकल का अधिक प्रयोग नॉनवेज में, बेकन में, सॉसेज में, हॉट डॉग आदि चीज़ों की लाइफ बढ़ाने के लिए किया जाता है। सो आप क्या कर रहे हैं, कैंसर का निमंत्रण दे रहे हैं। यदि आप रोजाना 50 ग्राम, ध्यान दें, यदि आप प्रतिदिन 50 ग्राम प्रोसेस्ड फूड खाते हैं तो कोलोरेक्टल कैंसर का खतरा 18% तक बढ़ जाता है। सावधान।
कहीं ऐसा तो नहीं कि पैसे दे करके आप कैंसर खरीदते जा रहे हो, डेली तीनों टाइम प्रोसेस्ड फूड खाते जा रहे हो और कैंसर का निमंत्रण देते जा रहे हो। ऐसा न करें, प्रोसेस्ड फूड से कैंसर का खतरा बढ़ जाता है। तो इससे निष्कर्ष क्या निकलता है? इसके अलावा प्रोसेस्ड फूड खाने से एंग्जाइटी, एंग्जाइटी मतलब घबराहट होने लगती है, डिप्रेशन, अवसाद में चले जाते हैं, इनका भी खतरा बढ़ सकता है। इसलिए हम आपको यही सलाह देंगे कि प्रोसेस्ड फूड के सेवन करने से बचें। और एक अलर्ट और एक कॉशन, कॉशन ये है, अधिक जानकारी के लिए एक्सपर्ट की सलाह लेना न भूलें। आपके जो आयुर्वेदिक डॉक्टर हैं, चाहे जो आपके फैमिली डॉक्टर हैं, उनकी सलाह, जो कुछ भी आप खाते पीते हैं उनकी सलाह लेना न भूलें। मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए अगर आपने अभी तक हमारा channel S G K G studies subscribe नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें। हमारा दूसरा channel S G K G two point two two है, इसको भी आप लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। ये SGKG Studies है, इस पर 216 वीडियो अभी तक आप पब्लिश किए जा चुके हैं। आप अपनी सुविधा के अनुसार इस पर जा कर के अपना नॉलेज इंफॉर्मेशन गेन कर सकते हैं। ये S G K G two point two two channel है और इस पर मोर देन 1000 वीडियो अपलोड किए जा चुके हैं। इस पर भी जा कर के आप अपने अध्ययन सामग्री को देख सकते हैं, बढ़ा सकते हैं, अपना नॉलेज गेन कर सकते हैं। मिलते हैं अगले क्लास में एक नए टॉपिक के साथ, एक नए जानकारी के साथ, एक नए तहलका के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।